Hello friends, Bright E-Learning के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि अगर मान लो आपका TDS Refund नहीं आया तो किन कारणों से आपका TDS का जो रिफंड है वो नहीं आ सकता, उसकी वैलिडेशन कैसे करते हैं बैंक और आगे की जो प्रोसेस है वो यहाँ पे देखेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक टॉपिक डिस्कस यहाँ पे दे रखा है कि आप किस कारण से आपका TDS Refund नहीं हो सकता। तो यहाँ पे दे रखा है Bank Validation एरर। किस किस टाइप के एरर आ सकते हैं। फर्स्ट एरर जो है वो आता है Bank Account Validation एरर, और ये एरर नॉर्मली तब आता है जब आपका पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं हो, तो उस केस में ये एरर आपको यहाँ पे शो हो सकता है, जिसकी वजह से आपका TDS का रिफंड नहीं आता। दूसरा आता है यहाँ पे Restricted Refund. इसका मतलब ये है कि आपका जो पैन कार्ड में और Bank Account में और जो आपने बैंक ऐड किया है उसमें जो नेम है वो सेम अगर मैच नहीं हो रहा तो आपका रिफंड इसी वजह से भी रुक सकता है। तो इस केस में अगर मान लो आपके Bank Account में और पैन कार्ड में नेम मिसमैच है तो पहले इसको करेक्ट करवाना है, उसके बाद ही आगे का प्रोसेस करना है। थर्ड यहाँ पे दे रखा है bank account IFSC link failed. और नॉर्मली अभी जो बैंक मर्ज हुए थे इसी वजह से ये हो सकता है कि पहले आपका बैंक मान लो किसी और नेम से था, बाद में ये मर्ज होकर दूसरे बैंक में चला गया, तो वहाँ पे जो IFSC कोड है वो भी चेंज हो गए, तो आपको IFSC कोड भी यहाँ पे अपडेट करने पड़ेंगे। इसके बाद लास्ट ऑप्शन आता है, वो आता है validation in progress not eligible for refund. इसका मतलब ये है कि मान लो आप जो Bank Account ऐड कर रहे हो वो रिफंड के लिए, TDS Refund के लिए एलिजिबल ही नहीं हो, तो उस केस में ये एरर आ सकता है। तो हमारे केस में यहाँ पे जो एरर आया हुआ है वो यहाँ पे दे रखा है Restricted Refund. इसका मतलब ये है कि हमारा जो रिफंड है वो इस वजह से नहीं आया क्योंकि हमारा जो Bank Account में और जो पैन कार्ड में नेम है वो मिसमैच है, इस वजह से हमारा रिफंड नहीं आया। हम क्या करते हैं, दूसरा बैंक यहाँ पे ऐड करते हैं जिसमें बैंक में और पैन कार्ड दोनों में अगर मान लो नेम मैच है वो वाला यहाँ पे अपडेट करते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको ऐड Bank Account, यहाँ पे क्लिक करेंगे। Bank Account पे क्लिक करने के बाद यहाँ सबसे पहले अकाउंट नंबर लिखेंगे, जो भी अकाउंट नंबर है आपके वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे फिल करने हैं। अगेन यहाँ पे कंफर्म करना है अकाउंट नंबर जो अभी अभी लिखे हैं वो अकाउंट नंबर यहाँ पे फिल करना है। टाइप ऑफ अकाउंट यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। अब हमारे केस में यहाँ पे जो अकाउंट नंबर थे वो मिसमैच बता रहा है, तो हम अगेन यहाँ पे टाइप कर रहे हैं। फर्स्ट वाले बैंक नंबर हो सकता है यहाँ पे मिसमैच हो रहा हो। इसके बाद टाइप ऑफ अकाउंट में हमारा सेविंग अकाउंट है तो हम सेविंग अकाउंट सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हमारा अकाउंट है जो प्राइमरी है, मतलब इंडिविजुअल नेम से है, जॉइंट वगैरह नहीं है। इसके बाद IFSC कोड लिखेंगे यहाँ पे। इसके बाद वैलिडेट पे क्लिक करेंगे। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ गया है submitted successfully, your request for validation bank account has been submitted, the validation progress progress and status will be shortly update.